नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आपको बता दें कि sushant Singh Rajput केस में अब कंगना रनावत की परेशानी बढ़ती ही जा रही है। जी हां, आपको बता दें कि मामला अब यहां तक आ पहुंचा है कि कंगना रनावत को अब जेल तक डालने की बात होने लग गई है। जी हां, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कंगना रनावत भी अब जेल के पीछे बहुत जल्द जा सकती हैं, लेकिन इसके लिए आप सभी को हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक बहुत ध्यान से देखना होगा। मैं आपको बताऊँगा कि कैसे कंगना रनावत की परेशानी दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और जहाँ कंगना रनावत दूसरों को इंसाफ दिलाने की बात कर रही थी, तो अब वो खुद को भी इंसाफ दिलाने के बारे में सोच रही होंगी। जी हां, आपको बता दें कि कंगना रनावत की बढ़ सकती हैं मुश्किलें। जावेद अख्तर द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे में जमानती वारंट कर दिया गया है जारी। दोस्तों, बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनावत की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। अदालत ने जावेद अख्तर द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे में उनके खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। अदालत में अभिनेत्री कंगना के पेश न होने के बाद उनके खिलाफ वारंट जारी किया गया है। जी हां, आपको बता दें कि कंगना रनावत को अदालत में पेश होने के लिए कहा गया था, लेकिन कंगना रनावत ने इस बात से पूरी तरह से मुंह फेर लिया था और वो कोर्ट को पूरी तरह से इग्नोर कर रही थी और ये बात बिल्कुल भी किसी को भी पसंद नहीं आई है। आपको बता दें कि इस मामले पर कंगना रनावत के वकील ने कहा है कि वो ऊपरी अदालत में इस मामले को चुनौती देंगे। केस पर अगली सुनवाई 26 मार्च को होगी। पिछले साल जावेद अख्तर ने कंगना के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया था कि कंगना अपने ट्वीट के माध्यम से उनके लिए आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग करती हैं। साथ ही उन्होंने कहा था कि कंगना के द्वारा उनकी छवि को बिगाड़ने का प्रयास भी किया जा रहा है। जावेद अख्तर की तरफ से अंधेरी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के समक्ष आपराधिक शिकायत दर्ज करवाई गई थी। अख्तर की तरफ से दावा किया गया है कि पिछले साल जून में अभिनेता sushant Singh Rajput के साथ हुई घटना के बाद टीवी साक्षात्कारों में बॉलीवुड में गुटबाजी का उल्लेख करते हुए कंगना ने उनका नाम घसीट दिया था। जी हां, आप देख रहे हैं कि sushant Singh Rajput का नाम लेकर के कैसे कंगना रनावत ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। जी हां, हम सभी को पता है कि कंगना रनावत sushant Singh Rajput को इंसाफ दिलाने के लिए लगातार मुहिम छेड़े हुए थी, लेकिन इसी बीच कंगना ने एक बहुत बड़ी को बता दें कि इन्होंने जावेद अख्तर से पंगा लिया और उसके बाद इनकी परेशानी निरंतर बढ़ती जा रही है, क्योंकि अब ये मामला कोर्ट तक पहुंच चुका है। शिकायत में दावा किया गया है कि कंगना ने झूठा आरोप लगाया था कि अख्तर ने ऋतिक रोशन से उनके संबंध को लेकर चुप रहने की धमकी दी थी। अदालत ने 17 जनवरी को पुलिस को इस मामले में जांच रिपोर्ट 1 फरवरी तक पेश करने का समय भी दिया था। पुलिस ने कोर्ट को सौंपी अपनी रिपोर्ट में कहा था कि रनावत के खिलाफ शिकायतकर्ता द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच की जा रही है, जिसके बाद अदालत ने मामले की अगली सुनवाई की तिथि 1 मार्च तय की थी। जावेद अख्तर के वकील जय कुमार भारद्वाज ने सोमवार को अदालत को बताया कि पुलिस ने पिछले महीने रनावत को समन जारी किया था, जिसमें उन्हें अपना बयान दर्ज करवाने के लिए पुलिस के समक्ष आने के लिए कहा गया था, लेकिन कंगना की तरफ से इस संबंध में कोई भी जवाब नहीं दिया गया। इस वजह से अब कंगना रनावत को भी आने वाले दिनों में जेल में जाना पड़ सकता है। तो आप हमें कमेंट करके बताना कि क्या कंगना रनावत की परेशानी बढ़ती जाएगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके और लोगों के साथ शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।